Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों दोस्तों चेहरे पे तो हम सभी लोग ध्यान देते हैं, क्या कोई अपने पैरों पे ध्यान देता है? नहीं, पैरों पर बहुत ही कम लोग ध्यान देते हैं। दोस्तों आज मैं आपको घर की ही चीज़ों से pedicure करना सिखाऊंगी। pedicure करने से ना सिर्फ पैरों के पंजे, नाखून और उंगलियां साफ होती हैं, बल्कि दाग धब्बे भी मिटते हैं। इससे एड़ियां बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाती हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि pedicure करने के लिए आपको महंगी चीज़ों की आवश्यकता है, तो बिल्कुल नहीं। आज मैं आपको घर बैठे गंदे और फटे हुए पैरों में pedicure करने की आसान विधि बताऊंगी। pedicure करने से हमारे जो पैर हैं बहुत ही सॉफ्ट, ब्राइट और वाइटर नज़र आते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम करेंगे स्टेप फर्स्ट। आपके पैरों पर अगर नेल पेंट लगी हुई है तो आप अपनी पुरानी नेल पेंट को रिमूवर की मदद से हटा दें। अब नेल पेंट रिमूव हो चुकी है और अब हमारा जो सेकंड स्टेप है वो है टब में हमें गर्म पानी लेना है। तो हम यहाँ पर जितना हमारे पैर अच्छे से डूब जाएं उतना हमें गुनगुना पानी ले लेना है एक टब में। और गर्म पानी में हमने यहाँ पर एक चम्मच बेकिंग सोडा ऐड किया है और एक चम्मच ऐड किया है हमने यहाँ पर नमक, यानी कि खाने वाला नमक। उसके बाद हमें इसमें आधा कटा हुआ नींबू का रस ऐड करना है। और आप जो भी शैम्पू यूज़ करते हैं अपने घर में आप उसे लीजिए, कम से कम दो चम्मच इसमें शैम्पू डाल दीजिएगा और अच्छे से इस पानी में मिक्स कर लीजिएगा। सब चीज़ें अच्छे से मिक्स होने के बाद अब हमें क्या करना है, अपने पैरों को सोख कर रखना है। हमें कम से कम पंद्रह मिनट तक अपने पैरों को इसी तरह से पानी में डालकर रखना है।
पंद्रह मिनट के बाद आपके पैरों की स्किन और नाखून नर्म हो जाएंगे। उसके बाद हमें क्या लेना है, घर में कोई भी पुराना टूथब्रश पड़ा हो आप उससे लीजिएगा और अपने नाखूनों को अच्छे से साफ़ कीजिएगा। आपने देखा होगा कि नेल पेंट लगाते हैं कभी-कभी जो पैरों के नेल्स होते हैं ना, उस पर पीलापन आ जाता है। तो पीलापन हटाने के लिए हमें क्या करना है, जो हमने इसमें नींबू का रस डाला है ना, तो जो नींबू का जो छिलका है उसे लेना है और अपने नाखूनों पर अच्छे से रगड़ना है, जिससे कि जो हमारे नाखूनों पे पीलापन है वो दूर हो जाए। इसे ऐसा करने से जितना भी पीलापन होगा, गंदगी होगी, सारी की सारी दूर हो जाएगी।
आप यहाँ पर प्यूमिक स्टोन का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर कोई भी स्टोन का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि आ, हमारी जो एड़ियाँ हैं वो फटी हुई नहीं हैं। तो मैंने यहाँ ब्रश की हेल्प से ही अच्छे से अपने पैरों को, एड़ियों को, तलवों को अच्छे से साफ़ कर लिया है। अगर आपको लग रहा है कि आपकी एड़ियाँ बहुत ही फटी हुई हैं तो आप स्टोन का ज़रूर यूज़ कीजिएगा। इससे क्या है, आपकी जितनी भी डेड स्किन है वो सारी की सारी रिमूव हो जाएगी, क्योंकि हमने अपने पैरों को कम से कम 10 से 15 मिनट तक डुबो के रखा है। तो हमारी जितनी भी डेड स्किन है वो सारी की सारी नर्म हो जाती है और रगड़, स्टोन रगड़ने से वो सारी रिमूव हो जाती है। लेकिन जो हमारे पैर हैं, मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ, वहाँ पर एड़ियाँ फटी हुई नहीं है, इसलिए मैंने स्टोन का यूज़ नहीं किया है। आप लूफा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने आ, कम से कम तीन मिनट तक पैरों पर ब्रश से अच्छे से रगड़ा है। जितनी भी गंदगी वगैरह थी पैरों पे सारी की सारी रिमूव हो चुकी है। अब इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है स्क्रबिंग का। तो हम यहाँ पर पैरों पर करेंगे scrub. उससे पहले हमें क्या करना है, एक कोई भी छोटी मोटी टॉवल ले लीजिएगा और अपने पैरों को अच्छे से पहले पोंछ लेना। उसके बाद हमें स्क्रबिंग करनी है। तो scrub करने के लिए हम कोई भी महंगा प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम scrub करेंगे घर की ही चीज़ों से तैयार। तो चलिए पहले करते हैं scrub तैयार। यहाँ पर मैंने दो चम्मच चावल का आटा लिया है। अगर चावल का आटा नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मिक्सी जार में थोड़ी सी चावल डालकर पीस लीजिए। अगर वो भी नहीं कर सकते तो कॉफ़ी पाउडर ले लीजिएगा, आप दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर ले लीजिएगा। उसके बाद दो चम्मच चावल के आटे के साथ हमने यहाँ पर एक चम्मच लिया है दही। तो दही जो है वो हमारी स्किन को अच्छे से निखारेगा और जो चावल है ना वो भी बहुत अच्छा जो हमारी स्किन को वाइटन करने का काम करता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच शहद ऐड किया है। शहद हमारी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट बनाएगा। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच ऐड किया है नींबू का रस। तो नींबू का जो रस है वो हमारी स्किन को ब्राइट करेगा क्योंकि ये ब्लीचिंग का काम करता है। इन सब चीज़ों को हमें क्या करना है, अच्छे से करना है मिक्स, क्योंकि मिक्सिंग पे भैया ध्यान तो देना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद में हमारा जो scrub है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब हम करेंगे अपने पैरों पर scrub. ये scrub इतना इफेक्टिव है कि आप इसे अपने फेस पर भी यूज़ कर सकते हैं। आपके फेस पर अगर कोई भी दाग धब्बे हैं या फिर टैनिंग की प्रॉब्लम है ना, तो आप इस फेस पैक जो scrub हमने बताया है उसे आप फेस पे यूज़ कर सकते हैं और कम से कम सात दिन में ही आपको फ़र्क देखने को मिल जाएगा। आप अपने हाथों पर, कोहनी पर, कहीं पर भी आपको लग रहा है कि आपके मतलब डेड स्किन है, वहाँ पर आप अच्छे से से, से scrub कीजिए। सॉरी, थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है बोलने में। तो चलिए मैं पहले पैरों पर scrub कर ले रही हूँ और अच्छे से पैरों पे करना है हमें, उंगलियों के बीच में जितना भी हमें लगता है कि यहाँ पर हमारी जो डेड स्किन है या फिर गंदगी है वो सारी की सारी मतलब जो scrub करने से रिमूव होगी। और अगर आपके हाथों पे, पैरों पे कोई भी ऐसे दाग धब्बे हैं, कालापन है, उसको भी ये थोड़ा लाइटन करेगा।
तो इसी तरह से हमें अपने पूरे पैरों पे scrub करना है और हाँ, हमें scrub कभी तेज़ हाथों से नहीं करना है। यहाँ पर आपको लग रहा है कि मैंने तेज़ हाथों से scrub किया है, तो ऐसा नहीं है। मैंने वीडियो को ना थोड़ा सा स्पीड है वो बढ़ा दी है, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि आप लोगों का जो भी समय है वो हम मतलब ज़्यादा बर्बाद हो, इसलिए हमने थोड़ी सी यहाँ पे जो वीडियो की स्पीड है वो बढ़ा दी है। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे उंगलियों के बीच में और जितना भी जो कालापन होता है वो वहाँ पर मैं अच्छे से इसको साफ़ कर रही हूँ, सॉरी scrub कर रही हूँ। आप पैरों पर दो से तीन मिनट तक scrub अच्छे से कर सकते हैं, हाथों पर भी आप तीन मिनट तक scrub कर सकते हैं, कोहनी पर भी। लेकिन हाँ, अगर आप अपने फेस पे कर रही हैं ना, तो दो मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी scrub ना करें, चाहे कोई भी scrub करें आप, दो मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें। तो आप देखिए अब मैं अपने हाथों पर भी scrub कर रही हूँ। तो इसी तरह से आप अपने हाथों पे कर सकते हैं। और अगर हाँ आपको फेस पे scrub करना है ना, तो पैरों पे बाद में करें। सबसे पहले आप अपने फेस पे scrub कर लें, उसके बाद जो बचता है वो पैरों पर और हाथों पे कर लें। और सात दिन के अंदर ही अंदर आप देखना, अगर आपकी फटी हुई एड़ियाँ हैं बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम हो जाएंगी। तो चलिए यहाँ पर हो गया है मेरा scrub का जो भी काम था वो हो गया। इसके बाद मैं अपने हाथों को और पैरों को अच्छे से वॉश कर लूँगी, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर पैरों को अच्छे से वॉश कर लेना है। तो पैर अच्छे से वॉश हो गए हैं और मैं अपने हाथों को भी अच्छे से धोकर आ गई हूँ। पैर पता है बहुत ही सॉफ्ट हो गए, मैं टच कर रही हूँ ना, इतने सॉफ्ट सॉफ्ट हो गए हैं बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि हमने जो शहद मिलाया था ना, वाकई में पूरी skin को सॉफ्ट कर देता है। इसके बाद अब हमें क्या करना है, अपने पैरों पर कर लेनी है मालिश। तो यहाँ पर हमने ये फुट क्रीम बनाई है और बहुत ही अच्छी क्रीम है, इसे आप अपने हाथों पर और फेस पर भी लगा सकते हैं। तो चलिए पहले हम क्रीम बनाना देखते हैं कैसे बनाई है हमने ये। यहाँ पर मैंने एक चम्मच बादाम का तेल लिया था और एक चम्मच हम यहाँ पे लेंगे एलोवेरा जेल। आपको लीफ वाला जेल नहीं लेना है क्योंकि हम इसे थोड़ा सा स्टोर करके रखेंगे दस से पंद्रह दिनों तक, तो हम यहाँ पर इसीलिए रेडीमेड ही जेल लेंगे। और यहाँ पर मैंने आधी चम्मच ली है वैसलीन और यहाँ पर सिर्फ छः से सात बूंद हमें ऐड करनी है ग्लिसरीन की। अब करना क्या है भैया, फिर से मिक्स कर लो इन सब चीज़ों को। चलिए हमने फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। भैया मिक्सिंग तो बहुत अच्छे से करनी है, बिल्कुल भी एक एक चीज़ अच्छे से मिल जानी चाहिए। तो ये लीजिए हमारी क्रीम बनके हो गई तैयार। और क्या, अब पैरों की अच्छे से मालिश कीजिए, हाथों की मालिश कीजिए। अगर जहाँ भी आपको लग रहा है कि हमारी जो skin है वो फट रही है ना, वहाँ पे अच्छे से मालिश कीजिएगा और आप उसके बाद देखिए कितना कितना सॉफ्ट लगता है। तो दोस्तों इसके बाद अच्छे से मालिश करने के बाद बाद में आपको क्या करना है, आपको जो भी नेल पेंट पसंद है ना, फटाफट से नेल पेंट लगा लो। उसके बाद आप अपने पैर देखना कितने सॉफ्ट और कितने खूबसूरत दिखाई देते हैं। तो चलिए अब हम लगाएंगे नेल पेंट। तो मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाने के बाद अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पे नेल पेंट। तो जो भी आपको पसंद हो आप वो लगा लीजिएगा। मैंने यहाँ पे सिर्फ फर्स्ट कोट ही अप्लाई किया है नेल पेंट का, सेकंड कोट अप्लाई नहीं किया है क्योंकि चलिए नेल पेंट लग गया, क्योंकि मुझे सेकंड कोट नहीं लगाना था, हल्का ही कलर से लगाना था इसलिए। दोस्तों अगर मुझसे वीडियो में बोलने में कोई भी मिस्टेक हो रही है तो प्लीज़ आपसे मैं हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती हूँ। कभी-कभी बोलने में थोड़ा जल्दबाजी हम कर जाते हैं और मैं थोड़ा तेज़ी बोलती हूँ, जिसकी वजह से थोड़ा सा मतलब मिस्टेक हो जाती है मुझसे बोलने में, तो प्लीज़ आप लोग मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो ये लग गई हमारी नेल पेंट, ठीक है ना। तो आपको कैसी लगी वीडियो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you friends.